लाल्ची लोम्री की कहाने एक बार की बात है एक जंगल में एक चलाक लोम्री रहा करती थी गर्मियों के दीन थे और वह भूख से परेशान होकर जंगल में भटक रही थी बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोम्री को एक खरगोश मिला लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोम्री ने खरगोश को खाने की वज़ाए उसे छोड़ दिया क्योंकि वह इतना छोटा था कि उससे खाने से लोम्री को पेट कहां भरने वाला था इसके बाद लोम्री आगे बड़ी फिर से जंगल में भटकने लगी कुछ देर जंगल में भटकने के बाद भूकी लोम्री को एक हीरन दिखा हीरन को देखते ही लोम्री के मुँँ में पानी आ गया लोम्री हीरन को पकरने के लिए उसके पीछे दोरने लगी लोम्री ने अपनी पूरी तागत से हीरन का पीछा किया पर हीरन लोम्री की पकर्मी नहीं आया अब लोम्री खाने की तलास में भहुत ही ठक चुकी थी जब लोम्री के हाथ हीरन भी नहीं लगा तो लोम्री सोचने लगी कि इससे अच्छा होता हुआ छोटे से खरगोश को ही खा लेती जिसको उसने छोड़ा था कुछ देर अराम करने के बाद लोम्री खरगोश के ढूंडने के लिए फिर से जंगल में भटकने लगी जंगल में खरगोश को ढूंडते हुए लोम्री वाँ पहुची जहां उसने खरगोश को देखा था लेकिन लोम्री को वाँ खरगोश नहीं दिखा थक हार कर लोम्री को अपनी गुफा में लोटना पड़ा जिसके बाद कई दिनों तक भूखी लोम्री अपनी गुखा में भूखा रहना पड़ा और बहुत दिन बीट जाने के बाद लोम्री को खाना मिला कहानी की शीक इस कहानी से हम या सिक मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए यदि लालच की ये विना संतोसी जीवन जीते है तो आप सुखी रहते हैं हिंदी में लालच के प्रसीद मुहावरे भी है कि लालच बुरी वला है